सुप्रभात, आज हम सुनहरी धूप पुस्तक से पाठ 11 मुझे सोने दो का अध्ययन करेंगे। बच्चों, मुझे सोने दो एक शिक्षाप्रद कहानी है। शिक्षाप्रद का मतलब है जिस कहानी से हमें कोई शिक्षा मिले। तो चलिए कहानी पढ़ते हैं और देखते हैं इस कहानी से हमें क्या सीख मिलती है। समय पर सोना और समय पर जागना बहुत ज़रूरी है। समय पर सोने से नींद भी पूरी होती है और अगले दिन के सारे काम समय पर पूरे हो जाते हैं। बच्चों, अच्छी आदतों की नींव बचपन से ही रखी जाती है। अगर हम बचपन में ही अच्छी आदतें अपना ले, जैसे कि समय पर सोना, समय पर जागना और समय पर सभी काम करना, तो मतलब समय का सही उपयोग करना, इससे बड़ी कोई कला नहीं। बच्चों, इस कहानी को पढ़ते हैं और देखते हैं कि कैसे एक बच्चे सौरभ को लेट सोने की आदत थी और कैसे उसको अपनी भूल का एहसास हुआ और कैसे उसने जल्दी सोना आरंभ कर दिया। इस कहानी से हम जानेंगे। सौरभ बहुत नटखट व शरारती बच्चा था। वह कभी थकता ही नहीं था। उसे रात में जल्दी सोना अच्छा नहीं लगता था। उसके माता-पिता उसे हमेशा समझाते कि हमें समय पर सोना चाहिए, रात की नींद हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। पर सौरभ किसी की बात नहीं सुनता था। वह हमेशा रात में देर से सोता था। एक दिन सौरभ के माता-पिता उसके नाना जी के घर गए। उन्होंने उन्हें सारी बात बताई। सौरभ के नाना ने उन्हें एक बिल्ली दी। वे बोले, यह बहुत मोटी व सुस्त है, तुम इस बिल्ली को ले जाओ, सौरभ जल्दी सोने लगेगा। फिर नाना जी ने उनके कान में फुसफुसाते हुए, मतलब धीरे धीरे से कुछ कहा। नाना जी की बात सुनकर सौरभ के माता-पिता के चेहरे पर मुस्कान आ गई। वे बिल्ली को अपने साथ अपने घर ले आए। सोचो बच्चों, नाना जी ने सौरभ के माता-पिता की समस्या कैसे हल की होगी? उन्होंने धीरे से उनके कान में क्या कहा होगा? चलिए पढ़ते हैं। उस रात भी वही हुआ। जब माँ ने सौरभ से दस बजे सोने को कहा तो उसने मना कर दिया। तभी माँ ने देखा बिल्ली धीरे से उठी और सौरभ के कमरे में चली गई। वह सौरभ के पलंग पर आराम से फैलकर सो गई। दो घंटे बाद, यानी कि बारह बजे, दो घंटे बाद सौरभ सोने के लिए अपने कमरे में आया। पर यह क्या, वहां तो बिल्ली सोई थी।
अब सौरभ क्या करे? वह चुपचाप बिल्ली के पास ही लेट गया। उस रात बिल्ली ने लाते मार मार कर सौरभ को ज़मीन पर गिरा दिया। वह फिर उठकर पलंग पर लेटा तो बिल्ली ने ज़ोर ज़ोर से खर्राटे लेने शुरू कर दिए। खर्राटे का क्या मतलब है? जब हम नींद में होते हैं, हम गहरी नींद में होते हैं तो हमारे मुँह से कभी कभी आवाज़ें निकलती हैं। उसे कहते हैं खराटे। सौरभ पूरी रात सो नहीं पाया। फिर अगले दिन अगले दिन भी फिर वही हुआ। सौरभ फिर देर से अपने कमरे में पहुँचा। आज भी बिल्ली उसके बिस्तर पर पहले से सोई हुई थी। सौरभ को बहुत गुस्सा आया। उसने मन ही मन कुछ सोचा और बिल्ली के साथ सोने की कोशिश करने लगा। अगली रात जैसे ही माँ ने सौरभ से सोने को कहा, वह दौड़ता हुआ अपने कमरे में जाकर पलंग पर लेट गया। सोते सोते वह बड़बड़ा रहा था। बड़बड़ा मतलब अपने आप बोल रहा था। बिल्ली, मुझे परेशान मत करो, मुझे सोने दो। सौरभ को समय पर सोता देखकर उसके माता पिता बहुत खुश हुए। बिल्ली के आने से सचमुच सौरभ जल्दी सोने लगा था। तो देखा बच्चों, कैसे नाना जी की युक्ति काम आई और सौरभ समय पर सोने लग गया। इसी तरह हमें भी समय के महत्व को समझना चाहिए, क्योंकि समय कभी किसी के लिए नहीं रुकता। हमें समय का सही उपयोग करना आना चाहिए। अभ्यास कार्य। बच्चों, चार शब्दार्थ दिए गए हैं, आपने इनको लर्न करना है। पहला है शरारती, जिसका अर्थ है शैतान, फिर है सुस्त, जिसका अर्थ है आलसी, फिर है खराटे, सोते समय मुँह से निकलने वाली आवाज़, फिर है बड़बड़ाना, अपने आप से बातें करना। अगला है किसने कहा, सही उत्तर चुनकर सही का निशान लगाओ। तो चलिए जानते हैं किसने कहा। पहला है तुम इसे ले जाओ, तो यह किसने कहा था? पिताजी, नाना जी या नानी जी? यह नाना जी ने कहा था। किसको लेकर? बिल्ली को लेकर। फिर है बिल्ली मुझे परेशान मत करो, यह किसने कहा था? माता जी, सौरभ या पिताजी? यह सौरभ ने कहा था। पढ़कर समझो, पिता के घर के सदस्य और माता के घर के सदस्य आपके क्या लगते हैं? चलिए यह जानते हैं। दादा दादी, ताऊ ताई, चाचा चाची, बुआ फूफा, ये आपके क्या लगते हैं? जैसे दादा दादी कौन है? वो है आपके पिता जी के माता पिता हैं, पेरेंट्स हैं उनके, तो वो आपके क्या लगे? दादा दादी। ताऊ ताई कौन है? जो आपके पिताजी के ब्रदर होंगे और उनकी वाइफ होगी, वो आपके ताऊ ताई होंगे।
चाचा चाची कौन होंगे? जो आपके पिताजी के छोटे भाई होंगे, वे आपके चाचा होंगे। और बुआ कौन होगी? जो आपकी पिताजी की बहन होगी, वो आपकी बुआ होगी। अब है माता जी के घर के सदस्य, नाना नानी। जो आपकी माता जी के पेरेंट्स होंगे, वो आपके नाना नानी होंगे। मामा मामी जो आपकी माता जी के ब्रदर होंगे, वो आपके मामा मामी होंगे। जो आपके माता जी की बहन होगी, वो आपकी मौसी लगेगी। अब है दिए गए शब्दों के रंगीन अक्षर जोड़कर नए शब्द बनाओ। तो चलिए बनाते हैं। जैसे सोना और रानी से बना नानी, घर और थर्मस से बना रथ, कमरा और तबला से बना रात। फिर है री की मात्रा के शब्द लिखो। बच्चों, आपने री की मात्रा से संबंधित शब्द बनाने हैं, जैसे कि कृपा, कृषक, दृष्टि और दृश्य। यहाँ पर री की मात्रा का प्रयोग किया गया है। अगला है का, की और के को लिखकर वाक्य पूरे करो। तो आपने इन वाक्य में का, की का उच, के का उचित प्रयोग करके वाक्य को पूरा करना है। फिर है कौन कैसा था, रेखा खींच कर दिखाओ। जैसे सुस्त, मोटी, शरारती, नटखट। किन से मैच होता है ये आपने देखना है। सुस्त कौन था? बिल्ली थी। मोटा, मोटी कौन थी? बिल्ली। शरारती कौन था? सौरभ। नटखट कौन था? सौरभ।